आप मेरी बात मिनना जाना आप पहले वीडियो को पूरा देखना फिर कहना कि हाँ भाई ये वीडियो सच में बहुत ही ज्यादा आउसम थी तो आज के इस वीडियो मैं करने वाला हूँ शॉटगन वन्ली चैलेंज यानि कि मैं सिर्फ शॉटगन ही यूज़ करूँगा पूरे मैच में तो फिलाल तो मेरे को जो शुरू में गन मिलेगी मैं मुझे उससे यूज़ करना होगा और जैसे ही मुझे शॉटगन मिल जाएगी मैं एक्सचेंज कर लूँगा तो फिलाल जैसे ही मैं उत्रा मेरे हाथ में लगी मैं 16 और मैं तुरंत बहार आया ताकि कोई बंदा अगर दिखी जा तो मैं उसे नहत्ता मार दूँँ तो यह जो बंदा था मेरे को दिख गया सामने अकेले बिना गन्स के तो मैंने इसको मार दिया और इसके बाद से मैं शॉटगन खोने लगता हूँ बट फिलाल तो अभी फिल एग्रेशन में आया इदर मेरे को मारने के लिए लेकिन पीछे से एक बाट आता है पर मैं बाट को नहीं मारता हूँ मैं उस बाट को बेट करता हूँ एज बेट यूज करना चाहता था लेकिन इस बॉट को कोई और ही मार देता है सामने वाला जो खिड़की में जो बंद था उस बंदे ने इसको मार दिया तो मैं उस पे कुछ दे तक एम करके बैठा था कि अगर वो पीक करता था तो मैं उसको मार दूंगा लेकिन उसने पीक नहीं किया तो उस बंदे को मैं इग्नोर कर देता हूं और इस बंदे के पास मैं आ जाता हूं जिसने मेरे पर पुछ किया है तो मैं इस बंदे को एक बेट करता हूं पता है कौन सब है पिस्टल बेट यानि कि मैं उसको ये दिखाता हूं कि मेरे पास सिर्फ एक पिस्टल ह और फिर देखो बंदे को लगा कि सिफ मेरे पास एक पिस्टल है तो फिर वो आ गया चड़के मारने के लिए और उसे फिर से हमने M16 से निप्टा दिया और फिर इसके बाद से इसी बिल्डिंग में मुझे मिल जाती है एक शॉटगन S686 डबल बैरेल वाली तो फिर मैं इधार आ जाता हूँ रोड क्रोस करके और सामने वाली बिल्डिंग में एक बंदा था जो की TPP ले रहा था तो मैंने उस पे नेट करने की ट्राई की बट नेट तो एक्टम विल्कुल सही जगा पे नहीं जा पाया लेकिन मे इस बंदे को कितने यूनीक तरीके से मारता हूँ शॉटगन से अफकोर्स मेरे हाथ में एक UMP थी मैं चाता तो यहाँ पे UMP को यूज़ कर सकता था लेकि मैंने यहाँ पे शॉटगन यूज़ किया क्योंकि और यसी बात है यार मैं शॉटगन चैलेंज कर रहा हूँ तो मै शॉटगन ही यूज़ करूँगा अभी तक मेरे पास कोई दुबारा दूसरी शॉटगन नहीं लगी थी इसलिए मैं UMP को रखा था बड़ जहां पर मेरे को दुबारा शॉटगन मेलेगी मैं उससे UMP को एक्सचेंज कर दूँगा तो फिलहाल मैं और इस बन्दे को क्या ही ओसम तरीके से मारा और इस बन्दे को मारने के बाद इसका दूसरा टीम मेट भी मेरे बगल वाली बिंडिंग में आ जाता है तो फिर देखो उसको भी कैसे मारते हैं तो फिर इस टीम का भी कर देते हैं हम सफाया और सामने से एक बंदा ठपाठब डीबियस चलाए जा रहा था और उस बंदे ने अकेले एक टीम को मार दिया था वो भी डीबियस से तो फिर देखो अब उसकी बारी है उसे हम कैसे मारते हैं खेर वहां सो तो बंदा बच जाता है लेकिन वह आए पर इस बिल्डिंग के सेकंड फ्लोर पर जस्ट सीडियों पर ही कैम कर रहा होता है अब यहां पे मेरे लिए पुष्ट करना बहुत ज़्यादा रिस्की था क्योंकि अगर मैं सीडियों सो जाँगा तो वो एजली मेरे को मार देगा अब याद रखना इस इसकारेल वाले को इसको मैं बहुत ही अच्छी मौत दूंगा पर फिलहाल मैं यहां पे थोड़ा बहुत रिस्क लेके उपर जाने कोशिश करता हूँ लेकिन बंदा जो था बिलकुल सीडियों पे ही कैम कर रहा था तो फिर उपर जाना मेरे लिए बहुत ही जादा रिस्की था इसलिए मैं उसके सामने से तो बिलकुल भी उपर नहीं जाना चाता था बट फिलहाल यहां पे एक बॉट आता है अब भाई साब जैसे ही मैं इस बॉट को मारता हूँ जो उधर का इस कारेश वाला बंदा था वो मेरे पुछ कर देता है तो फिर देखो इसको मैं कितने ओसम तरीके से मारता हूँ भाई साब बंदे के पास इस कारेल होते हुए भी मेरे को शॉट गन से मारने आया था अगर उसका एक शॉट मेरे पे लग जाता तो मेरे यहाँ पे पूरा का पूरा मेहनत खराब हो जाता बट फिर भी मैंने उसको एक शॉट गन चिपका ही दिया और अब इस बंदे के बारी है जो मेरे उपर है तो फिर अब इस बंदे को मारनी के लिए मैं यहाँ पे 300 IQ यूज करने वाला हूँ देखो इसके ओ मारनी के लिए मैंने क्या किया यहाँ पे आया और सिंपली इस जो फेंस है इस पे मैं चड़ा और उसके बाद से सामने वाला जो श्रैक का छथ है उस पे मैं चड़े गया और अब देखो यहाँ पे क्या होने वाला है तो गाइज अगर आप लोगो को यह ट्रिक पसंद आई हो तो यह डेफिनिटली वीडियो को लाइक जरू कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना क्योंकि ऐसे ही अमेजिक गेम प्लेज अब आने वाले हैं तो फिर यह कि अब यहाँ पे गारी खोजने लगता हूं तो फिर बहुत लंबी मेरा थां रेस लगाने के बाद मेरे को एक फाइनली बगी मिल गई और ओपन में आने से मेरी किसी बंदे ने मेरे को स्पोर्ट कर लिया तो फिर मेरी वहाँ पे महुत कंफरम थी बट मैं बच गया वाई को अपने आपको कभी भी ओपन मिनना स्पोर्ट करवाओ ओपन में नहीं जाओ तो तो फिर मैं बगी को लेके आ जाता हूं रोजहौक में और रोजहौक में बंदे को स्पोर्ट करने की सोचता हूं मैं होर्न भी बजाया थोड़ा बहुत यहाँ पे तो कोई स्पोर्ट हुआ नहीं मेरे को तो फिर मैं आगे जाता हूँ ड्रॉप पे क्योंकि ड्रॉप था तो वहां पे अविसी बात है बंदे तो कुछ ने कुछ आई ही होंगे अब यहां पे ड्रॉप पे एक बहुत ही अमेजिंग सा सीन होने वाला है यहां पे मैं एक बंदे को 300 IQ से मारूंगा देख ना जरूर तो फिर यहां पे मैं ड्रॉप के लोकेशन पे आता हूँ तो बहुत सारे ग्रेट्स पड़ी रही होती है इसका मतलब यह कि यहां पे पाइट तो गजब की होई होगी लेकिन कोई बंदा मेरे को यहां पे स्पॉट नहीं होता है लेकिन पीछे से फायर आता है और मेरे को फुटस्टेप भी आ जाते हैं तो यहां पे एक M249 वाले बंदे ने पूरे एक टीम को वाइप कर दिया था और अब वो मेरे पे पुछ करने वाला था तो फिर बंदा धेरे-धेरे मेरे पे क्लोजिंग करता है और मैं एक तब तक नेट तानके बैठा रहता हू लेकिन नेट तो जो था वो मिस हो जाता है लेकिन देखो यहां पर बंदे को मैं 300 IQ से कैसे उसको डैमेज देता हूँ बाइस आप जैसे बंदा अंदर आया मैंने जो गैसकें था उसको फोर दिया उसको थोड़ा बहुत डैमेज जरूर पड़ा होगा और उसके बाद से देखो बंदे ने बहुत बड़ी गलती यहां पर की बाइस आप बंदे ने पता नहीं कौन सा भांग खुक कर रखा था मेरे सामने आएके M249 रिलोड कर रहा है अगर बंदा यहां पर M249 रिलोड नहीं कर रहा होता तो फिर वो मेरे को मार सकता था बट कोई नहीं पैनिक सिचुएशन में ऐसी गलतिया होती रहती है तो फिर भाई साथ लगवग 5-7 मेर तक खोजने के बाद मुझे कोई भी बंदा कहीं भी स्पॉर्ट नहीं हुआ इतने बड़े से सरकल में सिर्फ 5 बंदे हालाइव रह गए थे तो फिर उसके बाद से एक ड्रॉप यहां पर सामने गिर रहा होता है ताकि अगर कोई बंदा आये तो मैं उसको थोड़ा बहुत उंगली करूँ और वो मेरे पर पुश करे बट सैडली वहां पर भी कोई नहीं आता है और यहां पर दूसरा ड्रॉप भी गिर किया होता है तो फिर मैं यहां पर भी थोड़ा बहुत चक्कर वकर लगाता हूं ताकि यहां पर भी कोई आ जाए बट यहां पर भी कोई नहीं आता लेकिन यहां पर भाई साब अब मजने वाली थी भसर यहां पर देखो अब यहां पर एक लिए टीम को मार रिया था और उस टीम वालों के पास थी ग्रोजा और ग्रोजा का वाब सुनते ही मेरे हाथों से पसीने आने लगे थे मेरे अब कंट्रोल्स काम नहीं कर रहे थे भाई ग्रोजा के सामने मैं शौटगन से कैसे बारूँगा उसको बट फिर भी मैं यहां पर घुस जाता हूँ और क्योंकि मैं जानता था कि उन लोगों ने एक टीम को मारा है तो फिर ओविसी बात है यार वो बिल्कुल कॉन्फिनेंट तो होंगे ही और वो मेरे पुश भाई साहब डीविस के दो बस्ट में दोनों बंदे खतम फिनिश मैं यहां पर इतना खुश सागी भाई साब क्लच कर गया यार सिर्फ 40% HP लॉस पे दो बंदों को जिनके पास ग्रोजा थी बैरिल थी उनको मैं शौटगन से मारा और अफकोर्स यहां पर चिढाना तो बन लग गया और वैसे मैं आपको बता दूँ यह बंदा नहीं था यह एक बंदी थी यानि की एक लड़की थी जो की लास्ट बची थी और मैं था और वो थी ठीक है तो फिर अब मेरे पास यहां पर एक छट था हाई ग्राउंड था तो फिर मैं उसको यहीं से स्पॉर्ट करन नहीं होता है लेकिन यहां पर आप आवाद सुनों भाई साहा बंदी के पास बंदी के पास MK14 था बदलब समझ रहे हो मेरे पास शॉट गन और उसके पास MK14 अभी मैं एक ग्रोजा वाले से भीड़ के आ रहा हूँ अब मेरे को सामना करना पड़ेगा MK14 वाले से तो फिर क्योंकि अब जोन आ गया था तो फिर मेरे को जोन में भी जाना था तो जैसे ही मैं जोन में जाता हूँ भाई बंदी मेरे बहुत ही गंदा फायर करती है MK14 से वो तो कहो कि मैं मूविंग कर रहा होता हूँ तो मैं बज जाता हूँ प्रेसे मेरे को अभी तक नहीं पता था कि ये बंदा था कि बंदी थी मैं बस इसको एक एंब ही समझ रहा था लेकि जब मैंने इसको मारा ना तब जाके मेरे को पता चला कि हाँ ये एक बंदी थी अब देखो यहां पे मेरी स्ट्रेटीजी यह थी कि मैं इस कवर से बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलूंगा उसको अपने पुश्ट करने दूंगा अगर जोन मेरे से हटता है तो फिर मैं स्मोक कर करके मैं जोन में चला जागूंगा लेकिन उस पे मैं पुश्ट नहीं क्योंकि यह ओवियसी बाते उसके पास है MK14 और मेरे पास है शॉट गन मैं 10 मीटर से ज्यादा की फाइट ले भी नहीं पाऊंगा तो फिर यही मेरी स्ट्रेटीजी थी मैं कसम खा लिया था कि मेरे को इस कवर से बाहर नहीं निकलना है तो फिर यहां पे मैं जंप करकरके उ जो जोन आता ना वो पूरा जोन खत्म हो जाता है मैं तो यहां पर सूच लिया था कि मैं हील बैटल ही करूंगा क्योंकि मैं MK14 के सामने तो मैं नहीं जाने वाला मैं ऐसे ही शॉट गन के कुछ रैंडम शॉट देता हूँ ताकि कहीं पर अगर मेरे को हिट मारकर आए तो फिर मैं वहां पे दुबारा शॉट लूँ और उसके बाद से मैं एक रैंडम नेट भी ट्राई करता हूँ क्योंकि मेरे को लग रहा था कि जो बंदा है वो उसी डिरेक्शन में है तो फिर मैं उस तरफ एक नेट करता हूँ बट ये भी कोई काम में नहीं आता है तो फिर मैं उसकी लोकेशन जानने के लिए अपने कवर से थोड़ा बाहर निकलता हूँ ताकि वो में पर फायर करे और मेरे को उसकी लोकेशन का कुछ पता चले तो बंदा ऐसा करता भी है वो मेरे पर फायर करता है और मुझे उसकी लोकेशन कुछ पता चल जाती है मेरे को सामने दिख जाता है रिंगते हुए तो फिर मैं उसके पर एक नेट ट्राइ करता हूँ बिल्कुल आई बॉल वाला नेट ट्राइ करता हूँ और बिल्कुल उसके मुग के पास जाके फटता है वो ने बट वो बचाता है तो फिर अब जाके मेरे को पता चलता है कि ये एक लड़की थी तो फिर बस यहाँ पर हमारा कम्प्लीट हो जाता है शौटगन का चैलेंज और अगर आपको ये चैलेंज पसंदा आया हो तो ये डेफिनिटली आज की इस वीडियो में इतना ही और वीडियो पसंदा ही होते है लाइक कर दो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो क्योंकि अब से ऐसे बवाल से गेंचलेज आपके लिए लाने वाला हूँ तो फिर चलो बाई बाई